दमश्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुलारासी के महारासी फल के बारे में कि यह दिन तुलारासी वालों के लिए कैसा रहेगा किन कीन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइप के से रहेगी केरियर के सा रहेगा बिजनेस और बैपार के सा रहेगा और स्वास्ते की महतपुन जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुबरंग और सुबरंग के क्या है दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको इगुपाई बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बहतर बना सके तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें साथ में नोटोपीकिसन बैल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलि दोस्तों बात करते हैं कि कैसा रहेगा तूला राषी वालों के लिए आज का दिन सबसे पहले बात करते हैं किया आज आपके लिए पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपके लिए गिरिश्ट बहुत ही अनुकुल बनी हुई है आपको अपने प्रयाशों के अनुकुल परनम हासिल होंगे तो दा कुछ समय नहीं किरिया के लाकों और ज्ञान वर्दक बातों को सीखने में भी शमयवितित होगा जिसे आपको व्यक्तित में भी निकार आएगा आज आपको अपने किसी विश्य सिकार में सफलता मिलने वाली है, लोग भी आपकी काबलियत और योगता के कायल भी हो जाएंगे, अगर परपटी की खरित परुक्त समय दे कोई करवाई चल रही है, तो आज उसे समय दे गतिविदी आसानी से शंपन हो जाएगी, सिर्फ आपने लक्ष को आसानी से हासिल कर लेंगे, परतिस्टिस लोगों से मिलना जुलना आपके व्यक्तित में निखार लाएगा, तथा कोई नई बातों में भी सीखने को मिलेंगे, भाग आपको हर प्रस्विदी का शामना करने में भी छमता दे रहा है, दोस्तों किसी खास सम समस्या का समधान मिलने में आपका प्रयाश शफलता रहेगा, अगर कहीं पैसा फंसा हुआ है, तो उसकी वसुली के लिए प्रयाश करें, शफलता मिल सकती है, धार्मी संस्ता के लिए आपका योगदान रहेगा, दोस्तों कोई पैत्रिक समन्दी का वाद विबात चल रहा है, तो उससे सुल्जाने के लिए समय अच्छा है, किसी सुपचिन तक की सलह और मार्गदर्शन भी आपके लिए मदद गार रहेगा, कोई लाबदाय यातरा भी शंभाव है, क्रिस्ति अनुकुल बनी वी है, आपकी आर्थी योजना आसानी से भली भूती होंगे, जिसे म परभलित रहेगा, रोजमारा की विवस्ता से रहात पाने के लिए खुश में किसी एकांत वातावरण में वेतित करें, जिस दिन कुछ मिस्तित प्रभावाला रहेगा, परवारी वाद विवादों में सुल्जान में अनुकुल शमय है, किसी अनुवी व्यक्ति का भी उच उचित सहयोग मिलेगा, घर के किसी विवाय योग सदस्य के लिए उचित रिष्टा आएगा, जिससे घर में खुसी भरा बातावरण रहेगा, पिछले कुछ समय से आप जैसे कार को लेकर अथक मेहनत कर रहे थे, उसे समन्दित अचानक फायदा मिल सकता है, जोस्तों आज आपकी कोई योजना या शकना शकार होने वाला है, जिसे आप उमंग और जोस महसुच करेंगे, उसे साथे साथ आज दिन भर काम की अधिक्ता बने रहेगी, पर तो साथ ही उचित सफलता मिलने से, उसा की वज़े से आप ठाकान भी भूल जाएंगे, योआवर को अपने म पुरवद्या पर ज्यादा दिखावा करना उचित नहीं है, जीवन की वास्तिक्ता को समझें और उसका सामना करें, कुणिने लेने में समान जसकी इस सिती में किसी अनुवी व्यक्ति का मारदर्शन वा सलह अनुशारन करेंगे, दोस्तों आति आत्म विश्वास जैसी भा दा ध्यान रखें कि बाहरी लोगों का हस्तचिव अपने व्यक्तित मामलों में ना आने दें, और किसी काम में भी जल्दवाजी की वज़े से काम विगर सकते हैं, इस समय धैर और विवेक से काम लेना जरूरी है, आप रिचित लोगों पर भरोशा करना आपके लिए मुसी धाम आ सकता है, घर के किसी सदस्के विवाजी जीवन में कुछ समशिया उत्पन हो शक्ती है, दुसरों की अवलोचना करने से आप शेमी किसी मुसीवत में पढ़ सकते हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखें, दुस्ता बिना मतलब किसी से भी ना उल्जें, अन्था इसका खामी आ जाया, नुकसान आपको ही भुक्तना पड़ेगा, कोई रुके या उधार दिये हुए पेसे की आपसी के लिए विशेश प्रियास करने पड़ेंगे, इवाबर अपने केरियर के परती फोकस रहें, दुस्तों आपके व्याज़ा में गती आएगी, और तो अपनी क केरियर में अस्ताय तो आएगा, लमित दुरी की कोई आतरा सार्थक वर्दक दायक रहेगी, युआ को सोध अधयन अनुसंदान जैसी गत्ती विदियों में उपलब्दी हासिल करेंगे, इस समिच दे व्यापारी उतार चड़ाब से कुछ रहात मिलेगी, दोस्तों आज व मंदी व्यापसा में कोई भी बहतरिन ओर्डर मिल सकता है, दोस्तों रोजगार में आपके द्वारा दिये गए ठोस तथा ठोस निर्ने द्वारा कारिस्ती बहतर होगी, कोई नई समभावना हाथ में आ सकती है, द्रेकालिन लाप की किसी योजनाप पर काम शुरू होगा, और फिस में किसी सागियों के साथ बाद बाद में ओल जना नुकसायन दायक रहेगा, दोस्तों व्यापसा में कर्मचारें की सलाप पर भी उचित ध्यान दे, आपको कोई उचित मार दर्शन मिल सकता है, नियोजनाप पर अमल करने का उचित समय है, देर और सेम से परिस्ति आपको संभालें, नुकरी में या अधिकारियों की कोई नाराजगी भी साहन करनी पर सकती है, दोस्तों आप व्यापसा में कोई भी पुंजी लगा सकते हैं, क्योंकि आज का दिन बहुत ही आपके लिए अच्छा है और लाबदायक है, इसमें व्यापसा या तरह समंधित बनेंगें, पर तो फैनल समिंदिक कार में किसी भी तरह की लापरवाई ना करें, आर्थिक कसमस कस बनी रहेगी, दोपर बाद आचानागी परसतियां अनुकुल होगी और आपको कोई बहतेरिन और में मिल सकता है, दोस्तों बिजनेस के नजगी से यह दिन आपके लिए फ सफलता मिलेगी, और कई उनतियां भी हासिल करेंगे, वहीं बात करें लिए लव लाइप की, जिवन साथी का भरपूर सहयोग आपको अपने व्यक्तित कारें को पूरा करने में सहायक रहेगा, प्रेम तथा रोमांस में आकरसंग बढ़ेगा, दोस्तों पती पतनी के वीच मधूरता भरेज समंद रहेंगे, प्रे समंद किसी की हस्तेचेव की वज़े से विखर सकते हैं, गर में किसी सदस की सगाय समंदी कारकरम की योजना बन सकती है, मानसी ग्रूप से आप स्यम को बहुत ही रिलैक्स महसूस करेंगे, दोस्तों घर का महल शुखद और स्वाधा बना रहेगा, यो आवर व्यर्थ की मोजमस्ती और प्रेम समंदों में ध्यान ना देकर अपने लक्षों के परती फोकस रहें, पति पत्नी व्यर्थ की समस्या में ध्यान ना देकर आप से समंद मधूर रखें, विपरित लिएंगी व्यक्तियों के साथ व्याबार करते समय मर्यादा बनाकर रखना जरूरी है दोस्ता आपके स्वास्त के बारे में देखा जाए तो तना और ठकान हावी होने से बचे स्वास्त के परती आपका सकार्तम दिश्टिकोन आपको स्वास्त उर्जवान बनाकर रखेगा दोस्तो ब्लड पेसर तथा डायविटिज जेसी परेशानी बढ़ सकती है अपने आपको तनामुक्त रखें तथा दिन्चारिया में प्रकर्ति गतिविदियां रखें दोस्तो आपका उत्तम खानपान तथा वेस्तिक दिन्चारिया आपको उर्जवान बना कर रखेंगे के दिन साम के समय हनुमान के सिद्ध मंदिर में जाकर दो दीपक जिसमें एक सरसों के तेल का और एक दीपक सुधिघी का जलाने से जीवन के सारिक कश्ट दूर हो जाते हैं और आपके शवय मनुकामनाय हनुमान जी पूरे कर देंगे दोस्तों हनुमान जी के दाहने कंदे के सिंदूर का तीलक लगा कर कहीं सुब काम करने जा रहे हैं तो इससे लगा कर जाएं आपके शबय मनुकामनाय पूर्ण हो जाएंगे और बिगड़े वे काम पूरे हो जाएंगे दोस्तों आप बात के लिए अपका भागसाली रंग और भागसाली अंक क्या है दोस्तों आपका भागसाली रंग आश्मानी है और भागसाली अंक एक है दुस्तों भगवान सनी देव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सची दिन से कमेंड बॉक्स में जै शनी देव ज़रूर लिखें और विडियो को लाइक सेर ज़रूर करें धन्यवाद